राजधानी में बढ़ते प्रदूषण की वजह से सुबह सैर करने वालों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सुबह सैर करने आए एक व्यक्ति ने रविवार को बताया कि प्रदूषण बढ़ने की वजह से सांस लेने में काफ़ी दिक्कत हो रही है और गले में दर्द भी हो रहा है। आंकड़ों के अनुसार सुबह और शाम में प्रदूषण मानक से सामान्य से आठ गुना अधिक पहुँच रहा है। पीएम दस सांस के माध्यम से गले, श्वास नली और फेफड़ों तक पहुँच कर जम जाता है। इससे अस्थमा या श्वास रोगों की शुरुआत हो सकती है। पीएम दस की मात्रा 200 माइक्रोग्राम प्रति वर्ग मीटर के ऊपर जाने पर स्वास्थ्य के लिए खतरनाक हो जाता है। वहीं पीएम 2.5 बहुत सूक्ष्म होता है और इसके कारण सांस के माध्यम से खून में पहुँच जाते हैं। यह फेफड़ों को तो नुकसान पहुंचाता ही है, लेकिन खून में घुलकर अन्य अंगों को भी नुकसान पहुँचा सकता है। बातचीत में डॉक्टर सूरज जोशी ने बताया कि प्रदूषण के दौरान वॉकिंग या व्यायाम के दौरान आदमी तेज़ी से सांस लेता है। इसकी वजह से हवा में पीएम दस और पीएम टू पॉइंट पाँच के कण श्वास नली में आसानी से पहुँच जाते हैं। पीएम दस और दो पॉइंट पाँच सामान्य से आठ गुना अधिक होने के कारण स्वास्थ्य विशेषज्ञ morning walk न करने की सलाह दे रहे हैं। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।